नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल पाटीदार। जब भी कोई सरकारी वैकेंसी आती है तो उसमें जितने भी पद रहते हैं, पदों को कैटेगरी वाइज बांटा जाता है, यानी कि आरक्षण के अनुसार उन्हें अलग-अलग कैटेगरी में बांटा जाता है। तो सभी बच्चों के सामने समस्या यह रहती है और मेरे हिसाब से यह जो नॉलेज है, ये जो इन्फॉर्मेशन है आरक्षण के बारे में कि यह किस तरह कार्य करता है, इसकी इन्फॉर्मेशन आप सबके पास होनी चाहिए। तो आज के video में हम देखेंगे कि आरक्षण जो है वो किस तरह से कार्य करता है। ये क्षैतिज आरक्षण, ऊर्ध्वाधर आरक्षण यानी कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, और बैकलॉग के पद और मुख्य पद क्या होते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए और video को अंत तक देखें ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए कि आरक्षण कार्य कैसे करता है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। जब भी कोई सरकारी नौकरी आती है, उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि कोई सरकारी वैकेंसी आई है जिसमें 100 पद दिए गए हैं, यानी कि कुल 100 पद दिए गए हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि जो क्षैतिज आरक्षण आता है, यानी कि जो क्षैतिज आरक्षण रहता है उसमें महिला, पीएच मतलब विकलांग, एक्स सर्विसमैन, स्पोर्ट्स कोटा, अनाथ, ये सब जितनी भी कैटेगरी रहती है ये सब क्षैतिज के अंदर आती है। और एक आता है ऊर्ध्वाधर, इसके अंदर आते हैं आपके ST, SC, OBC और EWS, ये चार कैटेगरी इसमें रहती है। तो मैं आपको स्टार्टिंग से समझाता हूँ कि ये किस तरीके से कार्य करता है। मैं आपको बताऊंगा कि कैटे जो आरक्षण रहता है वो इसका किस तरह से किस पर कार्य करता है और आपको ऊर्ध्वाधर किस पर कार्य करता है। तो जैसे कि मैंने बताया यहाँ पर आपके, अ, कुल पद 100 है, तो इसे आगे देखते हैं। जो SC का, अ, जो कोटा रहता है, जो आरक्षण रहता है, वो रहता है आपका 50%, ST का कोटा रहता है आपका 7.5%, OBC का रहता है 27% और EWS का 10%। तो परसेंटेज के हिसाब से जो 100 पद आए हैं, इन 100 पदों को कहा जाता है मुख्य पद, या फिर जो ऊर्ध्वाधर, अ, जो आरक्षण देता है इन्हें कहा जाता है मुख्य पद। मैं आपको यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ, इसे कहते हैं मुख्य पद। तो जो आपका, अ, क्षैतिज जो आरक्षण रहता है, जो कि महिला, पीएच, एक्स सर्विसमैन का रहता है, यह आरक्षण, ये जो ऊर्ध्वाधर आर-, आरक्षण रहता है इसके ऊपर लगता है, ना कि ये अलग से लगता है। कैसे, ये आपको मैं बता देता हूँ। जैसे कि ये 50% है तो आपकी जो 100 पद है, 100 पद में से आपके 50% SC के कितने हो गए आपके 15 पद। उसके बाद जो ST है, ST के 7.5% आरक्षण है, तो इसके पद हो गए मान लीजिए 7 पद। यहाँ पर OBC के हो गए 100 के हिसाब से 27 पद, EWS के हो गए 100 के हिसाब से दस पद। तो ये जो पद आएँगे आपके, इन्हें मुख्य पद कहा जाता है इन सभी को। ठीक है, इसे आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो आपका श्वेतिज जो आरक्षण रहता है, जो कि महिला का पीएच, एक्स सर्विसमैन और अनाथ और इनके लिए जो कोटा रहता है, ये जो कोटा रहता है, यह जो कैटेगरी रहती है उन कैटेगरी के ऊपर कार्य करता है। यानी कि महिला का जैसे फिफ्टीन पंद्रह पद एक एससी कैटेगरी का, और महिला को आरक्षण है समझ लीजिए फिफ्टी परसेंट, चूँकि महिला को फिफ्टी परसेंट आरक्षण दिया गया है, तो जो फिफ्टी परसेंट आरक्षण लगेगा वो लगेगा आपकी एससी कैटेगरी के अंदर जो पद है पंद्रह पद उसके अंदर, यानी कि इसमें से आपके पंद्रह में से जो सात पद है, सात या आठ पद, ये आपकी महिला सीट हो जाएगी। और बाकी के जो बचे रहेंगे आपके आठ पद, इन पर जो भी एससी के मेल कैंडिडेट्स है, जो ट्रांसजेंडर है, ये सब इन पर अप्लाई या फिर फाइट करेंगे। एक चीज़ का इसमें इंपॉर्टेंट बात है, इसे ध्यान रखिएगा कि जो महिला का जो क्षैतिज आरक्षण में आती है वो सिर्फ कैटेगरी के अंदर जितने पद रहेंगे, यानी कि सात पद है, सिर्फ उन्हीं पर एग्ज़ाम भी देगी, इन्हीं पर फाइट भी करेगी। इसके अलावा उनका कोई एक्स्ट्रा कोटा नहीं रहता है। सेम टू सेम यहाँ पर आपका एसटी का देख लीजिए तो यहाँ पर भी आपका महिला का इसमें अलग से रहेगा। हर एक कैटेगरी वाइज, चाहे S T, S C, O B C, E W S है, ये सबका कोटा फिक्स रहता है। जो भी फिफ्टी परसेंट है इन पर कार्य करेगा, इसमें से भी और इसमें से भी। इसमें से सत्ताईस पद है तो इसमें आ जाएंगे आपके तेरह पद, यहाँ पर आ जाएंगे आपके तीन पद महिला के, यहाँ पर तेरह पद, यहाँ पर आ जाएंगे आपके पाँच पद। और आप इन सभी पदों को जोड़ लेते हैं, पंद्रह, सात, सत्ताईस और दस, ये मतलब हो गए आपके टोटल फिफ्टी नाइन पद। ये जो रहेंगे मुख्य पद, ये आपके जो आरक्षण है उसके अनुसार S T, S C, O B C और EWS के पद रहेंगे। इसके अलावा जो बचे रहेंगे इकतालीस पद, यानी कि सौ में से फिफ्टी नाइन पद जो आरक्षित है, उसके अलावा जो बचे हुए हैं फिफ्टी, फोर्टी वन पद, इकतालीस पद, ये जो रहेंगे ये रहेंगे अनारक्षित। अनारक्षित का मतलब है ये ओपन टू ऑल है, यानी कि इन जो अनारक्षित के जो पद रहेंगे, जब भी आप किसी वैकेंसी का जब उसमें पदों का देखेंगे तो उसमें आपको ओपन या फिर अनारक्षित का एक कॉलम मिलेगा। तो ये अनारक्षित पद वो पद होते हैं जिस पर S T, S C, O B C, E W S ये सभी फाइट कर सकते हैं, यानी कि ये सभी इस सीट को प्राप्त कर सकते हैं। किस कंडीशन में? अगर उनके मार्क्स जो अनारक्षित का कट ऑफ होता है उसे क्रॉस कर जाता है या फिर मेरिट में आते हैं, तो ये सभी जो कैटेगरी है ये अनारक्षित पद से अपनी सीट उठा सकते हैं। जब ये ST, SC या EWS के कैंडिडेट्स या फिर महिला कैंडिडेट जब अनारक्षित पद को उठाती है तो उसका मतलब ये नहीं है कि इनका कोटा ख़त्म हो गया है, इनका कोटा ये जो रहता है ये बरकरार रहता है, यानी कि ये जो S T, S C, O B C, E W S के हैं ये जो रहेंगे अनारक्षित पद से उठाएंगे और उनका जो कोटा रहेगा वो खाली रहेगा, यानी कि जो उनके नीचे कैंडिडेट्स रहेंगे उन कैटेगरी के, वो उस पद का लाभ, उस कैटेगरी का लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक और चीज़ जो ध्यान रखने वाली है उसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया था, जो आपका OBC है, OBC के अंदर भी दो तरह के आते हैं, एक आता है आपका क्रीमी लेयर, एक आता है आपका नॉन क्रीमी लेयर। जो क्रीमी लेयर होते हैं वो उनमें वो कैंडिडेट्स आते हैं जिनकी जो फैमिली इनकम है वो आठ लाख से ज़्यादा है, और जो नॉन क्रीमी लेयर आते हैं वो इनमें वो कैंडिडेट्स आते हैं जिनकी जो इनकम है वो आठ लाख से कम है। यानी कि OBC के पद में जो आरक्षण रहेगा 27%, उनका फ़ायदा सिर्फ नॉन क्रीमी लेयर वाले ही उठा सकते हैं। जो क्रीमी लेयर में आएंगे वो जो रहेंगे वो अनारक्षित पद के विरुद्ध ही सिर्फ सीट उठा सकते हैं, या मतलब उस सीट पर सिर्फ वो फाइट कर सकते हैं। तो इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया हुआ है कि जो क्षैतिज आरक्षण रहेगा वो कैटेगरी वाइज अलग अलग जो जितनी भी पोस्ट रहेगी सिर्फ उन्हीं के ऊपर कार्य करेगा, उनका कोई अलग से कोटा नहीं रहेगा। और इसके अलावा जो बैकलॉग के पद, इसके बारे में बात कर लेते हैं। जब हर साल कोई एग्ज़ाम होती है, जैसे कि S C I, S T I, O B C जो भी है, EWS, इसमें जो पंद्रह बीस पद जितने भी पद आते हैं उन पर जितने भी एग्ज़ाम होती है उसमें से अगर कुछ पद खाली रह जाते हैं, यानी कि एस सी की बीस सीटें आई है और केवल दस ही सीट भरी है, जिसमें कि <coughs> जो दस सीट है वो खाली है, तो वो जो अगले साल जब उसकी वैकेंसी आएगी तो उन्हें वो, वो बैकलॉग के पदों में मतलब उन्हें शो कर दिया जाता है कि यानी कि जो पिछली वैकेंसी आई है उसमें जो पद खाली रह गए हैं कैटेगरी वाइज उन्हें ही बैकलॉग के पद कहा जाता है। और जो बैकलॉग के पद होते हैं वो जिस सीट के खाली रहेंगे, जिस कैटेगरी के खाली रहेंगे, सिर्फ वही कैंडिडेट्स उन पर अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अगर SC के इस साल समझ लीजिए बीस सीट आई है और जिसमें से सिर्फ दस ही भरी गई है और दस अगर बची हुई है, तो ये जो दस आपके बैकलॉग के पद रहेंगे इनके ऊपर सिर्फ SC वाले कैंडिडेट्स ही अप्लाई कर सकते हैं और वो ही इस पर सिर्फ अपना जो सिलेक्शन है वो ले सकते हैं। बाकी किसी और कैटेगरी को उन बैकलॉग पदों पर जो है क्वालिफाई या फिर उस सीट को एक्वायर करने का हक नहीं रहेगा। तो ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं इसे आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। और इस तरह के वीडियो आते रहेंगे आपके लिए, जो भी नॉलेजेबल रहेंगे आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से या फिर जो भी नॉलेज की दृष्टि से, वो आपको समय समय पर मिलते रहेंगे। Thank you.